Hello friends, ITI technical zone में आपका हार्दिक स्वागत है। प्रिय विद्यार्थियों, आज का टॉपिक रहेगा टेप एंड टेप रेंच, जो कि कंप्लीट इस वीडियो टॉपिक में जानेंगे टेप एंड टेप रेंच के बारे में, यानी टेप क्या होता है और टेप रेंच का प्रयोग कहाँ पे किया जाता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो आइए जान लेते हैं सबसे पहले टेप का इंट्रोडक्शन यानी इसका परिचय। टेप एक प्रकार का कटिंग टूल है। इसका प्रयोग ड्रिल किए गए होल में चूड़ियाँ काटने के लिए टेप का प्रयोग किया जाता है। जब हम टेप के द्वारा किसी होल में चूड़ियाँ काटते हैं, उसको काटने की क्रिया को हम टेपिंग कहते हैं। तो आइए जान लेते हैं टेप जो है वो कौन से मेटल यानी किस धातु के बनाए जाते हैं, यानी Material of tap. तो टेप जो होते हैं यह प्राय हाई कार्बन स्टील या फिर हाई स्पीड स्टील के बनाए जाते हैं। तो आइए जानते हैं अब टेप का साइज यानी साइज ऑफ टेप। तो प्रिय विद्यार्थियों, टेप का जो साइज है वो उसके हमेशा व्यास के अनुसार ही लिया जाता है। तो आइए अब जानते हैं जो टेप है वो किस आकार का होता है और इसके जो मुख्य जो पार्ट यानी जो भाग है वो कौन कौन से होते हैं। तो इस तरह का होता है ये आपका टेप। तो नंबर फर्स्ट पे देखिए जो टैंक जो लिखा हुआ है, इसकी जो टैंक जो होती है टेप की हमेशा स्क्वायर यानी चौरस होती है। जब हम किसी भी होल के अंदर जब टेपिंग क्रिया करते हैं यानी ऑपरेशन करते हैं तो टैंक के ऊपर हमेशा टेप रेंच को लगाकर इस टेप को क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज घुमाया जाता है, इसलिए इसकी जो टैंक जो होती है हमेशा स्क्वायर रखी जाती है। नंबर सेकंड पे देखिए जो सेंक है, इसकी जो सेंक होती है इसके ऊपर हमेशा टेप का साइज, ड्रिल का साइज और स्टैंडर्ड जो थ्रेड जो होती है उसका साइज लिखा होता है। जैसे बी एस डब्ल्यू थ्रेड आपको बनानी है या फिर बी ए थ्रेड बनानी है या फिर मीट्रिक थ्रेड बनानी है। नंबर थ्री पे देखिए बॉडी, तो इसकी जो बॉडी जो है कंप्लीट है। इसकी बॉडी के ऊपर हमेशा थ्रेड्स यानी ग्रुप्स बने होते हैं, यानी चार तरह के ग्रुप्स इसके ऊपर बने हुए हैं। नंबर फोर पे देखिए जो लैंड है, जब इसके ऊपर जो चूड़ियाँ जो बनी हुई है, थ्रेड जो बनी हुई है होती है, जो एक थ्रेड और जो दूसरी जो थ्रेड जो होती है उसका जो चौड़ा जो भाग होता है उसको हम लैंड बोलते हैं। नंबर फाइव पे देखिए फ्लूट। तो प्रिय विद्यार्थियों देखिए वर्टिकल अवस्था के अंदर जो खाली जो स्थान आपको जो दिखाई दे रहा है, ठीक है ना, जिसके अंदर से आपका लुब्रिकेंट जाता है और दूसरा जब हम टेपिंग करते हैं जो चिप्स है वो भी वहाँ से गिरता है, तो उस भाग को हम फ्लूट बोलते हैं। नंबर सिक्स पे देखिए कटिंग एज, ठीक है, जब हम किसी भी होल के अंदर चूड़ियाँ बनाते हैं तो यही जो भाग होता है जो कि कटिंग का कार्य करता है। नंबर सेवन पे देखिए हिल जो लिखा हुआ है, कटिंग का जो पिछला जो भाग होता है उसको हम हिल बोलते हैं। तो प्रिय विद्यार्थियों ये कंप्लीट जो थे टेप के भाग मैंने बता दिए हैं। तो आइए अब जानते हैं Types of tap. तो प्रिय विद्यार्थियों जो टेप जो होते हैं ये आपके मुख्य छः प्रकार के होते हैं। नंबर फर्स्ट पे देखिए हैंड टेप है। हैंड टेप जो होते हैं ये आपके मुख्य तीन प्रकार के होते हैं। और नंबर सेकंड पे देखिए मास्टर टेप, और नंबर थ्री पे देखिए एक्सटेंशन टेप, और नंबर फोर पे देखिए बेंड सेंक टेप, और नंबर फाइव पे देखिए स्पायरल फ्लोटेड टेप, और नंबर सिक्स पे आपका रहेगा मशीन टेप। यानी ये जो छः जो टेप प्रकार के जो टेप हैं ये सबसे अधिक प्रयोग में लाए जाते हैं। तो आइए जानते हैं, नंबर फर्स्ट पे मैंने आपको बताया था हैंड टेप। तो प्रिय विद्यार्थियों देखिए नाम से ही प्रतीत आपको चल रहा है कि भी हैंड टेप यानी ये जो टेप है इसका प्रयोग हाथ के द्वारा चलाकर ही हम किसी भी हॉल के अंदर चूड़ियाँ बना सकते हैं। तो आइए अब जानते हैं टाइप्स ऑफ हैंड टेप। तो ये जो हैंड टेप हैं ये आपके मुख्य तीन प्रकार के होते हैं। नंबर फर्स्ट पे आपका रहेगा Taper tap और सेकंड पे रहेगा Intermediate tap और नंबर थ्री पे रहेगा Bottoming tap. यानी ये तीन प्रकार के टेप हैं और इन तीनों का एक सेट आता है, तभी जाकर हम किसी भी होल के अंदर आसानी से और काफ़ी अच्छी तरह से हम थ्रेड से यानी चूड़ियाँ बना सकते हैं। तो देखिए जो टेपर जो टेप है इसका नाम से प्रतीत चलता है कि Taper tap, ठीक है। इसको हम प्रथम टेप भी बोलते हैं क्योंकि इस टेप का प्रयोग सबसे पहले होल के अंदर किया जाता है। Taper tap इसलिए क्योंकि इसकी जो आगे की जो बॉडी जो होती है, ठीक है, उसको चैम्पर किया होता है, यानी इसके छः से दस जो टीथ होते हैं, ठीक है, वो आगे से ग्राइंड कर दी जाती है ताकि होल के अंदर जो टेप है आसानी से चला जाए और अपनी जो चूड़ियां हैं वो स्टार्ट कर सके। सेकंड पे देखिए Intermediate tap, ठीक है, इसे द्वितीय टेप भी हम बोलते हैं। ये जो टेप जो होता है इसकी आगे की जो चूड़ियाँ जो होती हैं उसको तीन या फिर पाँच, तीन से लेके पाँच चूड़ियाँ टेपर की होती है, यानी चैम्फर की होती है। यानी प्रथम जो टेप होता है यानी Taper tap है वो यूज करने के बाद में, क्योंकि आपको पता है उसमें हल्की हल्की चूड़ियाँ बनेंगी, उसके बाद में जब आपका Intermediate जो टेप चलेगा तो वो कुछ हद तक अच्छी चूड़ियाँ बना देगा। नंबर थ्री पे रहेगा आपका Bottoming tap, ठीक है ना, इसको हम फिनिशिंग टेप भी बोलते हैं, फाइनल टेप भी बोलते हैं, क्योंकि इसकी जो चूड़ियाँ होती हैं वो एक या फिर दो चूड़ियाँ ही ग्राइंड की होती है। तो फाइनल जो चूड़ियाँ जो बनती है वो एक्यूरेट बनेगी। अगर हम Bottoming tap का प्रयोग करते हैं तो फाइनल चूड़ियाँ बनेंगी जिसमें किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो प्रिय विद्यार्थी ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि तीन प्रकार के सेट आते हैं। दूसरा आपको एक पहचान और भी करनी है क्योंकि आपका जो टेपर जो टेप होता है उसकी जो आगे से जो चूड़ियाँ जो मैंने आपको बताई थी छः से दस चूड़ियाँ हैं वो चार डिग्री के ऊपर ग्राइंड की होती है। Intermediate जो टेप होता है उसकी दस डिग्री के ऊपर ग्राइंड की होती है और जो फाइनल जो टेप मैंने बताया था आपको Bottoming जो टेप है उसकी जो चूड़ियाँ ग्राइंड की होती हैं वो बीस डिग्री पे की होती है। तो ये जो टेप थे जो मैंने बता दिए हैं। तो आइए अब जानते हैं टेप रेंच के बारे में। तो प्रिय विद्यार्थियों इस तरह का आपका ये टेप रेंच होता है। टेप रेंच का जो प्रयोग जो किया जाता है वो जब हम किसी भी होल में टेपिंग करते हैं, टेप को घुमाने के लिए हमेशा टेप रेंच का प्रयोग किया जाता है। तो आइए अब जानते हैं टाइप्स ऑफ टेप रेंच। तो प्रिय विद्यार्थियों टेप रेंच जो है वो आपके मुख्य तीन प्रकार के होते हैं। Number first solid tape wrench और सेकंड पे रहेगा Adjustable tap wrench और नंबर थ्री पे रहेगा टी हैंडल टेप रेंच। यानी तीन प्रकार के ये टेप रेंच हैं जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो आइए जानते हैं इन तीनों की अलग अलग डेफिनेशन। नंबर फर्स्ट पे देखिए सॉलिड टेप रेंच। इस तरह का आपका ये सॉलिड टेप रेंच होता है। देखिए नाम से ही प्रतीत आपको चल रहा है कि सॉलिड का मतलब क्या होता है, ठोस, यानी एक तरह की ये माइल्ड स्टील की एक ठोस एक पत्ती होती है जिसमें एक या फिर दो सुराख ही होते हैं, जिसमें स्टैंडर्ड साइज के हम टेप पकड़ सकते हैं, इसलिए इसका प्रयोग है वो कम किया जाता है। या फिर मास प्रोडक्शन जहाँ पे एक ही साइज़ की टेपिंग करनी हो ठीक है, वहाँ पे इस सॉलिड टेप रेंच का प्रयोग किया जाता है। तो आइए जानते हैं सेकंड नंबर पे Adjustable tap wrench. तो इस तरह का आपका ये Adjustable tap wrench होता है। इसका जो प्रयोग है वो सबसे ज़्यादा किया जाता है, क्योंकि किसी भी साइज़ का टेप है हम इसमें आसानी से पकड़ सकते हैं, क्योंकि इसमें एक वर्गाकार सुराख इसके द्वारा चूड़ी हैंडल के द्वारा बना होता है, जिसमें हैंडल को कसने पर सुराख छोटा या फिर बड़ा हम कर सकते हैं आसानी से, इसलिए इसका नाम क्या रख दिया गया है, Adjustable tap wrench. इसका प्रयोग सबसे ज़्यादा किया जाता है। तो आइए जानते हैं नंबर थ्री पे टी हैंडल टेप रेंच। तो प्रिय विद्यार्थियों, इस तरह का आपका ये टी हैंडल टेप रेंच होता है। तो देखिए नाम से प्रतीत आपको चल रहा होगा टी हैंडल, अंग्रेजी का अक्षर जो टी होता है उसी आकार का ये टेप रेंच होता है। इसका प्रयोग स्पेशल कार्य यानी स्पेशल तरह की कोई टेपिंग करने के लिए टी हैंडल टेप रेंच का प्रयोग किया जाता है।
तो आइए जानते हैं ब्रोकन टेप एंड स्टड यानी टूटे हुए टेप या फिर स्टड को कैसे निकाला जाता है। तो प्रिय विद्यार्थियों, इसकी पांच प्रकार की ये विधियां हैं जिससे हम आसानी से टूटे हुए टेप या फिर स्टड या फिर टूटे हुए बोल्ट को आसानी से निकाल सकते हैं। तो नंबर फर्स्ट पे आपका बाई पंच एंड हैमर के द्वारा, और सेकंड पे रहेगा बाई टेप Extractor के द्वारा, और नंबर थ्री पे रहेगा बाई राउंड नोज प्लायर के द्वारा, और नंबर फोर पे रहेगा बाई एनेलिंग के द्वारा, और नंबर फाइव पे रहेगा बाई नाइट्रिक एसिड के द्वारा। यानी ये पांच विधियां हैं, इन विधियों से हम टूटे हुए टेप या स्टड या फिर बोल्ट को आसानी से निकाल सकते हैं। तो आइए जानते हैं इन तीनों की अलग अलग डेफिनेशन। तो नंबर फर्स्ट पे देखिए बाई पंच एंड हैमर। तो इस तरह की आप इमेज आपको दिखाई दे रही है, तो इससे हम आसानी से पंच और हैमर से निकाल सकते हैं। जहाँ पे भी आपका बोल्ट है या फिर स्टड या फिर टेप टूटा हुआ है तो आसानी से पंच जो है हम थोड़ा सा टेपर में करके क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है ना, दाएं और बाएं हम हैमर की चोट और पंच के द्वारा हम उसको घुमाने की कोशिश करेंगे तो आसानी से हम टेप या फिर स्टड या फिर बोल्ट को आसानी से निकाल सकते हैं। नंबर सेकंड पे देखिए बाई टेप Extractor के द्वारा। तो प्रिय विद्यार्थियों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा टेप Extractor. तो इस तरह का आपका ये टेप Extractor होता है। तो ये स्पेशल जो है टूटे हुए आपके जो टेप है उसको निकालने के लिए हमेशा टेप Extractor का ही प्रयोग किया जाता है। तो आप देख सकते हो इस तरह का आपका ये टेप Extractor होता है। इसकी चार जा निकलती हैं, ठीक है ना, जो कि आपका जो टेप जो होता है उसके अंदर भी चार ग्रूव होते हैं, ठीक है, उसके अंदर ये चारों जा चली जाती है। फिर कॉलर को हम टाइट कर देते हैं। ऊपर जो टैंक है, स्क्वेयर जो टैंक है, उसमें स्पैनर लगाकर आसानी से या फिर जो आपका टेप रेंच है उसको लगाकर हम क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज जब घुमाते हैं टूटे हुए टेप को आसानी से निकाल सकते हैं। तो आइए जानते हैं नंबर थ्री पे राउंड नोज प्लायर के द्वारा। देखिए राउंड नोज प्लायर आपका इस तरह का होता है, क्योंकि जो टेप जो होता है टूटा हुआ, ठीक है ना, क्योंकि उसमें ग्रूव होते हैं तो राउंड नोज यानी इसकी जो आगे का जो पॉइंट जो है प्लायर का वो काफ़ी नुकीला होता है, वो अंदर चला जाता है तो आसानी से क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज घुमाने की कोशिश करते हैं तो आसानी से निकाल सकते हैं। तो आइए जानते हैं नंबर फोर पे बाई एनलिंग। तो प्रिय विद्यार्थियों इस विधि के अंदर क्या होता है कि जॉब को एक नीचे टेम्परेचर के ऊपर एक भट्टी के अंदर गर्म किया जाता है। उसके बाद में राख या फिर चूने के अंदर उसको ढककर धीरे धीरे ठंडा किया जाता है। उससे क्या होता है, जॉब जो होती है वो नरम हो जाती है, जो टूटा हुआ टेप है वो भी नरम हो जाता है। टूटे हुए टेप के अंदर फिर हम ड्रिलिंग करते हैं। ड्रिलिंग करने के बाद में एक स्टड Extractor होता है, ठीक है, वो घुमाकर आसानी से टूटे हुए टेप को निकाल सकते हैं। तो आइए जानते हैं नंबर फाइव पे बाई नाइट्रिक एसिड। तो प्रिय विद्यार्थियों, नाइट्रिक एसिड का प्रयोग तब किया जाता है जो कि चार विधियां मैंने पहले आपको बताई थी। अगर चार विधियों से अगर टूटा हुआ टेप नहीं निकलता है तब आपको नाइट्रिक एसिड का प्रयोग करना है, क्योंकि नाइट्रिक एसिड का प्रयोग काफ़ी सावधानी से किया जाता है क्योंकि उसके अंदर तेज़ाब की मात्रा होती है। जहाँ भी टूटा हुआ टेप है, टेप की जो थ्रेड है वहाँ पे एक या दो बूंदे आपको डालनी है। उसके बाद में आपको वहाँ पे टेप Extractor का प्रयोग करना है। क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज जब हम घुमाते हैं, क्योंकि एसिड की मात्रा होने की वजह से धातु है वो कट जाती है, जिससे टेप आसानी से बाहर आ जाता है। और टेप बाहर निकलने के बाद में उसको पानी में अच्छी तरह साफ कर लेना चाहिए क्योंकि उसमें तेज़ाब की मात्रा होती है। तो आइए अब जानते हैं कि broken of stud and bolt को कैसे निकाला जाता है। तो प्रिय विद्यार्थियों, पांच विधियों से हम आसानी से टूटा हुआ स्टड या फिर बोल्ट को निकाल सकते हैं।
Number first by punch and hammer. तो प्रिय विद्यार्थियों, पंच और हैमर के द्वारा टूटे हुए बोल्ट या फिर स्टड को आसानी से निकाल सकते हैं। तो डायग्राम में देखिए किस तरह से टूटे हुए बोल्ट को पंच एंड हैमर से एंटी क्लॉकवाइज घुमाते हुए इस तरह आप निकाल सकते हो। तो आइए जानते हैं नंबर टू पे by using of screw driver. Screw driver से भी आप टूटे हुए स्टड या फिर बोल्ट को आसानी से निकाल सकते हो। अगर आपका नट सॉरी अगर आपका बोल्ट या फिर स्टड है अगर ऊपर से टूट गया है तो उसके अंदर एक सिंपल सीधा स्ट्रेट एक एक्सा से खांचा निकाल कर और उसे एक स्लॉट बनाकर स्क्रू ड्राइवर की सहायता से निकाल सकते हैं, जिस तरह डायग्राम में आपको दिखाई दे रहा है। तो आइए जानते हैं नंबर थ्री पर यूजिंग वाई स्पैनर। तो प्रिय विद्यार्थियों, स्पैनर की सहायता से भी आप बोल्ट और स्टड को निकाल सकते हो। अगर आपका बोल्ट अगर ऊपर से टूट गया है या फिर स्टड टूट गया है तो फाइल यानी रेती की सहायता से स्क्वायर बनाकर उसी साइज़ का स्पैनर लगाकर भी यानी चाबी लगाकर आसानी से एंटी क्लॉकवाइज घुमाते हुए उसको खोल सकते हैं।
तो आइए जानते हैं नंबर फोर पे बाई ड्रिलिंग के द्वारा। तो प्रिय विद्यार्थियों, टूटे हुए बोल्ट या फिर स्टड को आसानी से उसके अंदर ड्रिलिंग करके आसानी से निकाल सकते हैं, क्योंकि उसी बोल्ट के अनुसार ही या स्टड के अनुसार हमें ड्रिल लेना होता है। वो करने के बाद में स्क्राइबर की सहायता से जो बाकी जो मटेरियल बचा हुआ है स्टड या फिर बोल्ट का, वो आसानी से निकाल सकते हैं। तो डायग्राम में आप देख सकते हो किस तरह से ड्रिलिंग की गई है टूटे हुए बोल्ट या स्टड में। तो आइए जानते हैं नंबर फाइव पे बाई स्टड Extractor के द्वारा। तो प्रिय विद्यार्थियों, इस तरह का आपका ये स्टड Extractor होता है, इसके द्वारा टूटे हुए बोल्ट या फिर स्टड को आसानी से निकाल सकते हैं। टूटे हुए बोल्ट या स्टड को निकालने से पहले एक सुराख करते हैं जिसके अंदर स्टड Extractor को लगाकर एंटी क्लॉकवाइज घुमाते हुए आसानी से टूटे हुए बोल्ट या स्टड को निकाल सकते हैं। तो प्रिय विद्यार्थियों, कंप्लीट चैप्टर मैंने करवा दिया है। फिर भी इससे संबंधित अगर आपका कोई टॉपिक है तो मुझे अवश्य कमेंट कर सकते हो। आशा करता हूँ कि ये वीडियो और ये टॉपिक आपको जरूर पसंद आएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।